Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD jobs and admission. So आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट और गुड न्यूज़ लेकर आई हूँ related to your doctor Ram Manohar Lohia Awadh university जो कि अयोध्या यूपी में सिचुएटेड है। इस यूनिवर्सिटी के पीएचडी के लिए एप्लीकेशंस फॉर्म ओपन हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस वीडियो में इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी में किस तरीके से आपको एडमिशन लेना है, इसका सारा प्रोसीजर, क्या एलिजिबिलिटी होगी, क्राइटेरिया क्या होने वाला है, किस तरीके से आपको इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी के लिए अप्लाई करना है, सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और इस यूनिवर्सिटी में याद रखिएगा पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू ही आपको पीएचडी में एडमिशन मिलता है। इसमें आपको ये भी बताऊंगी कि इस यूनिवर्सिटी में अगर आपको पीएचडी में एडमिशन लेना है तो आपको किस तरीके से इस एंट्रेंस टेस्ट को क्रैक करना है। सारी स्ट्रैटेजीज मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। सो आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा और मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो और आप बेल आइकन भी प्रेस करिए ताकि सारे वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो स्क्रीन पर, ये आपके doctor Ram Manohar Lohia Awadh university जो कि अयोध्या में लोकेटेड है, इसके ये ऑफिशियल पेज वेब पेज है और ये लिंक है, ये ऑफिशियल लिंक है, याद रखिएगा। इसी लिंक पर से आपको इस यूनिवर्सिटी का वेब पेज ओपन करना है। तो ये जो लिंक है ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से इस लिंक को एक्सेस कर सकते हो। सो, इस पेज पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे जाना है और आप यहाँ पर देख रहे हो एडमिशन्स। सो यहाँ पर आपको क्लिक करना है एडमिशन पर। एडमिशन पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस, तर, इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा आपके स्क्रीन पर। Then यहाँ पर आपको जो सेकंड ऑप्शन दिख रहा है phdadmission2020, सो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको वेट करना है। Then यहाँ पर उन्होंने सारा आपको पीएचडी से रिलेटेड पूरा प्रोसीजर बताया है, वन बाय वन स्टेप में आपको बताया है। सो स्टेप वन में आपको क्या करना है, click on pre registration for fee payment. पहले आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है और आपको फी पेमेंट करना है। सो फी पेमेंट के लिए ऑनलाइन फी पेमेंट होगा। Then उसके बाद आपको आपका कंप्लीट PhD Entrance Exam जो होता है उसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है रेफरेंस नंबर और ट्रांजैक्शन के थ्रू, ट्रांजैक्शन आईडी के थ्रू। सो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर, जैसे कि यहाँ पर आप राइट साइड में देख रहे हो, log in after fee payment, यानी आप जब भी आपका फी पे करोगे उसके बाद ही आपको लॉग इन करना होगा आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर से और ट्रांजैक्शन नंबर से। Then उसके बाद आ, आपको इम्पोर्टेंट डिटेल्स और आपके फोटो विथ सिग्नेचर आपको आपके लॉग इन करना होगा। आफ्टर लॉग इन, लॉग इन करने के बाद ये सब डिटेल आपको फिल करनी होगी। Then final submission and आपको उसके बाद आपको प्रिंट लेना है आपने जो भी फॉर्म फिलअप करा है फॉर फ्यूचर रेफरेंस। तो याद रखिएगा आपको प्रिंट आउट लेकर ही रखना है, ये फ्यूचर रेफरेंस के लिए आपके अच्छा होगा। उसी के बाद नीचे यहाँ पर उन्होंने कुछ पॉइंट दिया है, तो हम जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको देखते हैं। पहले हम एडमिशन नोटिस इस पर क्लिक करेंगे, जिसमें आपको यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताई है, कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स इन्होंने बताई है, आपको वेट करना है ओपन होने के लिए। फिर यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर उन्होंने आपको एप्लीकेशन का फ़ी बताया है, फ़ी स्ट्रक्चर कैसा होने वाला है। सो, अगर आप E W S O B C categories में बिलोंग करते हो तो आपकी थाउजेंड रुपीज़ फ़ी होने वाली है एप्लीकेशन फ़ी, और अगर आप एस सी एस टी इस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी फाइव हंड्रेड फ़ी होने वाली है। उसी तरीके से इंपॉर्टेंट डेट्स हम देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस है ये सिक्सटीन फेब से ही ओपन हो चुका है। Then last date of fee submission, fee submission की आपकी लास्ट डेट होने वाली है मार्च ट्वेंटी फिफ्थ, यानी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च तक ही आपको आपकी जो है फीस सबमिट करनी है। और last date for online application form, so online application form की लास्ट डेट और फीस सबमिशन की लास्ट डेट सेम है जो कि है ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 2022। उसी तरीके से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, डेट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन, आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए पहले आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करना होता है। सो वो उस एंट्रेंस एग्जाम की आपकी डेट होगी ट्वेंटी अप्रैल 2022, यानी आपका 20 अप्रैल को एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और रिजल्ट जो होगा आपका एंट्रेंस एग्जाम का ये मई फिफ्थ 2022 को रिलीज होगा आपका। और नीचे यहाँ पर उन्होंने कुछ सब्जेक्ट बताया है जो इस यूनिवर्सिटी में आप पीएचडी करना चाहते हो तो इन इन सब्जेक्ट में आप पीएचडी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको एक बार ही देख लेना है सारे सब्जेक्ट्स। तो ये देख लिया हमने कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स। देन हम फिर से इस लिंक पर आते हैं। तो उसी के बाद हम इंस्ट्रक्शन मैनुअल इस टैब पर क्लिक करेंगे और जिसमें आपको सारा डिटेल में बताया है इन्होंने कि एडमिशन का आपका प्रोसेस किस तरीके से होने वाला है, कितना आपको मिनिमम क्राइटेरिया है, एलिजिबिलिटी, सो सारा हम इस PDF में देखेंगे। तो आप जैसे देख रहे हो इस PDF में सेवन पेजेस है टोटल और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैं आपको उसी को हाईलाइट कर कर बताने वाली हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर उन्होंने फर्स्ट पॉइंट में बताया है कि अगर आप इस यूनिवर्सिटी में आपको पीएचडी करना है तो आप फुल टाइम या फिर पार्ट टाइम मोड में पीएचडी कर सकते हो। उसी तरीके से अगर आप फुल टाइम और पार्ट टाइम पीएचडी करते हो तो आपको online application form fill up करना है। तो यहाँ पर उन्होंने थर्ड पॉइंट में आपको बताया है कि अगर आप में से जो स्टूडेंट्स पार्ट टाइम मोड में पीएचडी कर रहे हो इस यूनिवर्सिटी से तो आपको सिर्फ और सिर्फ online application form fill up करना है। आपका जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है, कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, उसमें आपको अपीयर होने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, बस आपको online application form fill up करना होता है। उसी के साथ साथ फोर्थ पॉइंट में इन्होंने बताया है कि candidates allowed to apply submit only one application, मतलब आपको सिर्फ एक ही एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, एक से ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरना है, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। सो, यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट में उन्होंने बताया है कि अगर आप फुल टाइम मोड में पीएचडी कर रहे हो सो यहाँ पर आपको जो दो फेज दिए गए, जैसे आप देख रहे हो phase one and phase two, so यहाँ पर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखी है इन्होंने, सो ये आपको फॉलो करनी है। फेज वन में बताया इन्होंने कि आपका जो फुल टाइम मोड में पीएचडी करने वाला है इस यूनिवर्सिटी से, सो यहाँ पर आपको कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा आप लोगों के लिए। और अगर आप J R F, नेट, स्लेट ये एग्जाम आप क्वालिफाइड हो तो आप यहाँ पर एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में बिलोंग करेंगे, आपको ये कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देने की जरूरत नहीं होगी इस केस में। उसी के साथ फेज टू, फेज टू में इन्होंने क्या प्रोवाइड कर रखा है कि अगर जो कैंडिडेट जिन्होंने ऑनलाइन अप्लाई नहीं करा है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा है, नहीं फिल करा है, वो आगे पीएचडी प्रोसेस के लिए, पीएचडी एडमिशन के लिए, प्रोग्राम के लिए इस यूनिवर्सिटी में उनको कंसिडर नहीं करा जाएगा। उसी के साथ साथ नीचे इन्होंने बताया है कि अगर कैंडिडेट्स एलिजिबल होते हैं कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में, तो उसी के बाद उनका इंटरव्यू प्रोसेस कंडक्ट करवाया जाएगा। अगर आप कॉमन एंट्रेंस टेस्ट में एलिजिबल नहीं होते हो, अगर आप इस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं करते हो, नहीं पास कर पाते हो इस एग्जाम को, तो आपका वाइवा नहीं होगा और ना ही आपको इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी में एडमिशन मिलेगा। Then यहाँ पर सो सिलेबस बताया है उन्होंने आपका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट का। सो हम सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस इन्होंने यहाँ पर दूसरी लिंक में आपको बता रखा है, तो आपको वेट करना है अगेन लिंक ओपन होने के लिए। Then यहाँ पर आप देख रहे हो एकेडमिक्स, हम फिर से इस यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल लिंक पर आ चुके हैं जिसमें आपको एकेडमिक्स यहाँ पर जाने के बाद सिलेबस यहाँ पर जाना है। सिलेबस पर क्लिक करने के बाद आपके स्क्रीन पर कुछ इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड डायरेक्टली आपको लास्ट में जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो pre PhD course work syllabus, यानी पीएचडी में एडमिशन लेने के पहले जो आपको एग्जाम देना होता है उसका सिलेबस यहाँ पर उन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम ज्योमेट्री का सिलेबस देख लेते हैं। अगेन आपको वेट करना है लिंक ओपन होने के लिए। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो आपका जो पीएचडी का एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है, जो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है वो आपके दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, दो पेपर में डिवाइडेड होता है। पेपर वन आपका Research Methodology होता है और पेपर टू आपका सब्जेक्ट से स्पेसिफिक होता है, जिस सब्जेक्ट में आप पीएचडी करने वाले हो। सो पेपर वन आपका Research Methodology होता है और उसका आपको सारा सिलेबस इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। Introduction, objective of research, types of research, जहाँ पर सारे टाइप्स आपको दिया है, conceptual, empirical, qualitative, quantitative, descriptive वगैरह सारे types of research, research motivation, necessity of research in geographical research. So research में भी कुछ आपके जो पार्ट भी होता है उससे रिलेटेड कुछ टर्म्स भी आपको पूछे जाते हैं। तो जैसे कि ये सारा इन्होंने Research Methodology का आपको कोर्स बता रखा है, सारा सिलेबस बता रखा है कि क्या क्या पॉइंट्स आएंगे आपके एग्जाम में। सो याद रखिएगा Research Methodology ये कॉमन होता है हर कैंडिडेट्स के लिए, आप चाहे जिस भी सब्जेक्ट में पीएचडी करो सबके लिए आप कॉमन होगा आपका Research Methodology और सबके लिए सेम ही होता है Research Methodology का सिलेबस। तो मैं बता दूं आपको हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है in both the language, Hindi as well as in English में। सो, हमारे Research Methodology के कोर्स में हम आपको full syllabus video lectures video lectures provide करेंगे Hindi as well as in English में, जिसमें हर एक टॉपिक्स को हमने डिटेल में एक्सप्लेन करा है। उसी के साथ साथ Full Syllabus Notes, नोट्स में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो जनरली PhD Entrance Examination में पूछे जाते हैं उनको हमने हाईलाइट कर कर बताया है और हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर हमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स लगते हैं हमने वो सारे पॉइंट्स को हाईलाइट कर कर नोट्स में बताया है। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट देने से आपकी प्रैक्टिस होती रहती है, जिससे आपको पता लगता है कि आपकी कितनी प्रिपरेशन हुई है और कितनी प्रिपरेशन बाकी है। उसी तरीके से हम आपको 1000+ प्रैक्टिस MCQs PDF provide कर रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट PDF है। इस PDF में हमने हमारे सारे Research Methodology के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो जनरली PhD Entrance Examination में पूछे जाते हैं उन सारे क्वेश्चंस को हमने इस PDF में कवर कर रखा है। और मैं आपको बता दूं, सो कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक ये है कि हमारे इसी Research Methodology के कंटेंट से उनको उनके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो मैं आपको बता दूं, आप हमारे कोर्स को परचेस करते हो तो हम आपको उनका सारा फीडबैक भी बताएंगे। तो हमारे इस कोर्स को परचेस करने के लिए आपको इस नंबर पर हमें WhatsApp के थ्रू कांटेक्ट करना है। याद रखिएगा, इस नंबर पर नॉर्मल कॉल नहीं लगेगा, आपको सिर्फ WhatsApp के थ्रू ही इस नंबर पर हमें कांटेक्ट करना है। और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप। इस ऐप का लोगो कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा। तो हमारे इस ऐप पर आपको वन क्लिक में ही सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा Research Methodology का, और जिससे कि हमने यहाँ पर डेमो कुछ आपको फाइल्स भी प्रोवाइड कर रखे हैं, आप वो देख भी सकते हो हमारे ऐप पर। और ऐप के थ्रू आप इजीली सारा Research Methodology का स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो याद रखिएगा, हमारे जो Research Methodology का कोर्स है उसकी फ़ी काफ़ी कम है, आप इजीली इसको परचेस कर सकते हो। सिर्फ 499 ही है, जिससे कि आप आपके PhD Entrance Examination को क्रैक कर कर इस यूनिवर्सिटी में आप PhD में एडमिशन ले सकते हो। तो चलिए हम फिर से आपके प्रोस्पेक्टस की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या होने वाला है। हमने जैसे कि यहाँ पर सिलेबस देख लिया और मैंने आपको ये भी बता दिया कि आपको Research Methodology के लिए किस तरीके से प्रिपेयर करना है थ्रू आवर कोर्स। फिर उसके बाद एलिजिबिलिटी आता है। अब बहुत इंपॉर्टेंट है एलिजिबिलिटी कि आपके कितने मार्क्स होने चाहिए मास्टर्स में, तभी आपको इस यूनिवर्सिटी में PhD में एडमिशन मिलेगा। तो याद रखिए, मिनिमम आपके 55% मार्क्स होने चाहिए आपके मास्टर्स डिग्री में, तभी आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हो। उसी के बाद नीचे पॉइंट बी में बताया उन्होंने, अगर आप SC, ST, OBC इन कैटेगरीज में बिलोंग करते हो तो आपका 5% का रिलैक्सेशन होता है। रिलैक्सेशन का मतलब ये नहीं होता कि आपके फाइव से अगर आप फाइव माइनस करो तो फिफ्टी हो जाए। रिलैक्सेशन का मतलब होता है फिफ्टी फाइव परसेंट से आपको फाइव परसेंट रिलैक्स होता है तो फिफ्टी थ्री कुछ परसेंट होता है आपका, याद रखना है आपको। Then उसी के बाद यहाँ पर इन्होंने पॉइंट सी में बहुत इंपॉर्टेंट बात बताए हैं कि अगर जो कैंडिडेट पार्ट टाइम पीएचडी करना चाहते हैं इस यूनिवर्सिटी से, सो उनको at least minimum five years continuous service का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Then उसके बाद उन्होंने बताया है कि आपका जो पार्ट टाइम पीएचडी प्रोग्राम है उसका कुछ इन्होंने सेपरेशन किया है। Weightage seventy percent shall be given write up of thousand word which will be submitted by applicant. तो आपके सेवेंटी परसेंट आपके राइटअप पर बेस्ड होंगे और थर्टी परसेंट वेटेज जो होगा आपका ये वर्क एक्सपीरियंस के थ्रू, यानी आपका जो इंटरव्यू होगा उस पर बेस होगा। फिर उसी के साथ साथ जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है जैसा मैंने आपको बताया है उसको मैं हाईलाइट करूंगी। जैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मैंने प्रोसीजर बता दिया आपको स्टार्टिंग में ही वीडियो के किस लिंक पर आपको जाना है, किस तरीके से पहले आपको फ़ी पे करना है जो कि थाउजेंड होने वाली है। अगर आप S C S T category में बिलोंग करते हो तो आपकी फाइव हंड्रेड होने वाली। उसके बाद आपको जो एप्लीकेशन नंबर आपको मिलता है और रजिस्ट्रेशन आईडी उसके थ्रू आपको लॉगिन करना है, रेफरेंस नंबर आपका ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर के थ्रू। Then उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रखी है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो। Then उसके बाद यहाँ पर गाइडलाइंस फॉर एंट्रेंस टेस्ट, यानी एंट्रेंस टेस्ट आपका किस तरीके से कंडक्ट करवाया जाएगा यहाँ पर उन्होंने बताया है। सो, याद रखिए आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा ये MCQs टाइप के क्वेश्चंस होंगे उसमें, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका पेपर आएगा। टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे पेपर में। आपका वन सेक्शन जो है ये सेवेंटी क्वेश्चंस पर होगा बेस्ड, यानी आपका जो सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा, जिस भी सब्जेक्ट में आप पीएचडी करो जैसे geography, English, Hindi, mathematics, science, तो ये सारा आपका सेवेंटी क्वेश्चंस होंगे आपके फर्स्ट पार्ट में। और सेकंड पार्ट आपका क्या होगा, थर्टी क्वेश्चंस होंगे जिसमें Research Methodology होगा आपका, और टू आवर्स का ड्यूरेशन यानी दो घंटे का आपका पेपर होगा। आपको याद रखिएगा पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। आपको मिनिमम इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए मिनिमम आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करने हैं। फाइव परसेंट अगेन रिलैक्सेशन है अगर आप कोई कैटेगरी में बिलोंग करते हो जैसे S C, S T and O B C. उसके बाद आपको इस पेपर में अगर आप अटेंड कर रहे हो तो आपको ब्लैक बॉल पेन का ही यूज़ करना है। याद रखिएगा आपको ब्लैक बॉल पेन का ही यूज़ करना है आंसर शीट में। एंड then आप कुछ करेक्शन करते हो पेपर में तो ये आपको अलाउ नहीं कराया जाएगा। Then उसके बाद आपको कुछ इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं लेकर जाना है आपके एग्ज़ाम हॉल में। उसी के बाद यहाँ पर आपके जो क्वेश्चन पेपर होगा उसमें आपके सिर्फ और सिर्फ रोल नंबर के अलावा कुछ लिखा हुआ नहीं होना चाहिए। Then आपका कॉपी केस हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर कुछ और इंस्ट्रक्शंस इन्होंने बताया है जो एग्जेम्प्टेड है उनके लिए भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, कुछ इन्होंने इन्फॉर्मेशन बताया है। आप इंटरेस्टेड हो तो आप रीड कर सकते हो। अगेन जैसे मैंने आपको बताया है कि इन इन सब्जेक्ट्स में यहाँ पर आप पीएचडी कर सकते हो। जैसा कि हमने देख लिया आपका जो Entrance exam होता है, ये टोटल हंड्रेड मार्क का आपका पेपर होता है, टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होते हैं, सेवेंटी क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट नॉलेज होता है, यानी जिस भी सब्जेक्ट में आप पीएचडी कर रहे हो, और आपका जो थर्टी क्वेश्चंस होते हैं पेपर में ये Research Methodology से रिलेटेड होते हैं। सो मैं आपको वीडियो एंड करने से पहले बता दूं कि हमने आपकी प्रिपरेशंस के लिए Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसकी फ़ी काफ़ी कम है, सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन है। आप हमारे इस Research Methodology के कोर्स को डायरेक्टली ऐप से एक्सेस कर सकते हो, जो कि है ग्लोबल ऑनलाइन ऐप, और इस ऐप का लोगो कुछ इस तरीके से है। आप इस ऐप को प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने लिंक प्रोवाइड कर रखी है हमारे इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए। आप आप डायरेक्टली वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। और आपके कुछ क्वेश्चन है, कुछ क्वेरीज हैं, सो आप हमें इस WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। तो इस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में कवर करा है कि आपको PhD Entrance Test में किस तरीके से सारा प्रोसीजर फॉलो करना है अगर आपको इस यूनिवर्सिटी से पीएचडी करना हो तो। And that's it, and thank you for watching this video.